अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं पालक और अंडे से बहुत ही मज़ेदार नाश्ता, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने में काफ़ी लजीज है, बहुत ही मज़ेदार है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक गड्डी पालक ले ली है, बड़ी वाली गड्डी हमने ले ली है और इसको हमने बारीक काट लिया है और चार अंडे हमने यहाँ पर ले लिए हैं। और यहाँ पर हमने कुछ सूखे मसाले लिए हैं, जैसे कि आधा टीस्पून हमने यहाँ पर लिया है गरम मसाला पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून नमक ले लिया है हमने। और आधा टीस्पून हम इसमें ले लेंगे धनिया पाउडर। और यहाँ पर हमने हरी मिर्च ली है, चार से पाँच हरी मिर्च को हमने बिल्कुल फाइन चॉप कर लिया है, बारीक काट लिया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्च को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक टीस्पून हमने यहाँ पर लिया अदरक का पेस्ट और एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट। और यहाँ पर हमने एक बड़ा प्याज ले लिया है, जिसको हमने बिल्कुल फाइन चॉप कर लिया है, बिल्कुल बारीक से हमने काट लिया है इसको। तो चलिए अब हम ब्रेकफास्ट बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक पैन में तेल गरम करने को रखा हुआ है। तेल हम यहाँ पर डालेंगे। लगभग हमने यहाँ पर दो से तीन टेबलस्पून तेल हमने ले लिया है यहाँ पर। और तेल आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसमें हम डाल देंगे प्याज। और प्याज को चलाते हुए हम थोड़ा सा नरम होने तक, थोड़ा सा गुलाबी रंग आने तक हम इसको अच्छी तरीके से चलाते हुए भून लेंगे। और आप देख सकते हैं इसमें गुलाबी सा रंग आ चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च बारीक कटी हुई और अदरक लहसुन का पेस्ट। और इन सारी चीज़ों को चलाते हुए हम प्याज के साथ अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च भी हमने प्याज के साथ अच्छी तरीके से भून ली है। तो अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले जो हमने लिए थे, पाउडर वाले, वो हम डाल देंगे। और साथ ही नमक भी डाल देंगे। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपने टेस्ट के हिसाब से। तो इनको भी चलाते हुए हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो मसाले हमारे भुन गए हैं तो अब हम इसमें पालक डाल देंगे। पालक थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, लेकिन ये अभी बिल्कुल बैठ जाएगा, गल जाएगा तो हम पालक को इसी तरीके से डाल देंगे और इसको ढक देंगे तो ये अच्छी तरीके से गल जाएगा। तो अब हम इस पर थोड़ा सा ढक्कन लगा देते हैं और फ्लेम को मीडियम फ्लेम पर कर देंगे ताकि पालक जो है भाप में अच्छी तरीके से गल जाए। तो आप देख सकते हैं पालक जो है अच्छी तरीके से गल गई है और पानी छोड़ने लगी है तो मसालों को और पालक को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे चलाते हुए इस तरीके से, ताकि नीचे नीचे से हमारे मसाले जो हैं वो लगे नहीं। और आप देख सकते हैं पालक जो है पानी बिल्कुल अच्छी तरीके से छोड़ने लगा है।
तो इस तरीके से इसको हम अच्छे से मिक्स करने के बाद अच्छे से ढककर इसको हम पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकने देंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं पालक जो है अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो एक बार और अच्छी तरीके से मसालों के साथ हम इसको मिक्स कर लेंगे और पालक को इस तरीके से पैन में हम सेट कर देंगे और बीच में हम इस तरीके से थोड़ी थोड़ी सी जगह बना देंगे। चार तरफ़ चार तरफ़ हमने इस तरीके से जगह बना ली है, इसमें हम अंडों को डालेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर जगह बना दी है। तो अब हम इसमें अंडे डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं चार अंडे ले रही हूँ और ये बहुत ही मज़ेदार नाश्ता बनता है। तो आप भी एक बार बिल्कुल नई रेसिपी है तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। बिल्कुल नई रेसिपी है ये और काफ़ी हेल्दी ब्रेकफास्ट है ये, तो इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और अंडों पर हम थोड़ा सा नमक छिड़क देंगे और चाहे आप चाहें तो ब्लैक पेपर पाउडर भी छिड़क सकते हैं। तो अब इसको ढककर हम मीडियम टू लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। तो पाँच से दस मिनट हो चुके हैं। तो लगभग दस मिनट के लिए हमने इसको पका लिया था। तो अब हम इस पर चिली फ्लेक्स डाल देंगे और आप चाहें तो धनिया की पत्ती भी इस पर डाल सकते हैं। तो मेरे पास बची हुई हरी मिर्च है बारीक कटी हुई, तो मैं ऊपर से वही गार्निश कर दूंगी ऊपर से। और हमारा ब्रेकफास्ट जो है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और ढककर इस तरीके से इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तो अब देखिए हमारा ब्रेकफास्ट जो है बनकर बिल्कुल तैयार है, सर्व करने को बिल्कुल रेडी है। तो हमने अंडा और पालक का ये ब्रेकफास्ट बनाकर तैयार कर लिया है और हमने इसको सर्व भी किया है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ये अंडा और पालक की नई नई रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।